ओम गण श्री महागणेशाय नमः। radhe radhe दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, भाद्रपद मास की पूर्णिमा इस बार 20 सितंबर दिन सोमवार को है। भाद्रपद पूर्णिमा के दिन उमा महेश्वर व्रत भी रखा जाता है। यह व्रत भगवान शिव मां पार्वती को समर्पित है। इस व्रत को करने से घर में सुख समृद्धि आती है और सौभाग्य में वृद्धि होती है। भाद्रपद पूर्णिमा के दिन से ही श्राद्ध पक्ष, जिसे पितृपक्ष या श्राद्ध या फिर कनागत के नाम से भी जाना जाता है, का प्रारंभ हो जाता है। पितृपक्ष भाद्रपद पूर्णिमा से प्रारंभ होते हैं और अश्विन मास की अमावस्या तिथि को समाप्त होते हैं। इस बार पितृपक्ष 20 सितंबर को प्रारंभ हो रहे हैं और 6 अक्टूबर को अश्विन मास की अमावस्या पर समाप्त होंगे। पितृपक्ष के दौरान पितरों की आत्मा की शांति और तृप्ति के लिए पिंडदान, तर्पण, श्राद्ध कर्म किए जाते हैं। यह दिन पितरों की आत्मा की शांति, पितरों की मुक्ति के लिए बहुत ही खास माने जाते हैं। शास्त्रों के अनुसार जो व्यक्ति अपने दिवंगत पितरों की आत्मा की शांति और मुक्ति के लिए पितृपक्ष के दौरान श्राद्ध, तर्पण इत्यादि कर्म नहीं करते तो उन्हें पितृदोष लगता है। पितृदोष को हमारे धर्मशास्त्रों में सबसे बड़ा दोष बताया गया है। पितृदोष को मृत्युदंड पितृदोष भी कहा जाता है। जिन पर पितृदोष लगता है उनके जीवन में हर कार्य में उन्हें कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है और उनके बनते हुए कार्य भी बिगड़ जाते हैं। जिन पर अपने पितरों की कृपा नहीं होती उन्हें देवी देवताओं की भी कृपा प्राप्त नहीं होती। इसलिए पितृपक्ष के दौरान पितरों की आत्मा की शांति और तृप्ति के लिए श्राद्ध, तर्पण, दान इत्यादि अवश्य ही करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार पूर्णिमा तिथि के दिन उन्हीं पितरों का श्राद्ध किया जाता है जिनकी मृत्यु पूर्णिमा तिथि पर हुई थी, या फिर ऋषियों का श्राद्ध भी पूर्णिमा तिथि पर किया जाता है। इस दिन पितरों का निमित्त तर्पण इत्यादि कर्म अवश्य करना चाहिए। पितरों की तस्वीर सामने रखें, उन्हें चंदन की माला पहनाकर सफेद चंदन का तिलक लगाएं। पूर्णिमा के दिन पितरों को खीर अर्पित करनी चाहिए। खीर बनाते समय खीर में इलायची, केसर, शक्कर, चावल, शहद अवश्य ही डालना चाहिए। खीर बनाने के बाद गाय के गोबर के उपले में अग्नि जलाकर उस पर पितरों के निमित्त खीर से आहुति देनी चाहिए। उसके पश्चात पंचबली का भोग लगाया जाता है। पंचबली यानी कि गाय, कौवा, कुत्ता, चींटी और देवों के लिए प्रसाद निकाला जाता है और फिर ब्राह्मणों को भोजन कराया जाता है। इसके बाद स्वयं भोजन किया जाता है।
श्राद्ध पक्ष के दिन, खासकर श्राद्ध करने वाले दिन, प्याज, लहसुन या फिर तामसिक चीजों का सेवन भूलकर भी नहीं करना चाहिए। भाद्रपद पूर्णिमा के दिन भगवान सत्यनारायण की भी विशेष रूप से पूजा की जाती है। इस दिन भगवान सत्यनारायण की पूजा करने से व्यक्ति को जीवन में धन आदि की कभी कोई कमी नहीं होती। जो लोग इस दिन व्रत करते हैं उनके घर में सुख समृद्धि का वास होता है और सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको भाद्रपद पूर्णिमा के इस शुभ संयोग पर करने वाले कुछ बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इन उपायों को करने से भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी जी के साथ ही पितरों का भी आशीर्वाद मिलता है। पितरों की आत्मा को शांति मिलती है, पितृदोष से राहत तो मिलती ही है, साथ ही भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी की कृपा से जीवन में चली आ रही धन संबंधी समस्याएं जल्द ही दूर हो जाती हैं और धन का लाभ होने लगता है।
पुराणों के अनुसार पूर्णिमा तिथि के स्वामी भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी हैं, इसलिए इस दिन भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी की पूजा करने से कष्टों से छुटकारा मिलता है और घर में सुख समृद्धि आती है। पुराणों में पूर्णिमा का दिन बेहद पवित्र माना जाता है। कहते हैं इस दिन लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। पूर्णिमा के दिन ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। पूर्णिमा के दिन परिवार में सुख शांति बनाकर रखनी चाहिए और किसी से कटु वचन नहीं बोलने चाहिए। इस दिन दरवाजे पर आने वाले गरीब या जरूरतमंद व्यक्ति को अपनी सामर्थ्य के अनुसार दान अवश्य ही करना चाहिए। पूर्णिमा के दिन चावल का दान करना भी बहुत शुभ होता है। ऐसा करने से चंद्र ग्रह से संबंधित दोष दूर होते हैं। पितरों को प्रसन्न करने के लिए और पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए एक शुद्ध लोटे में आप जल भरें। जल में थोड़ी सी चीनी और थोड़े से काले तिल डालें। अब इस जल को आप दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके चढ़ा दें। जल चढ़ाते समय ओम पितृभ्य नमः, ओम पितृभ्य नमः इस मंत्र का जाप करते रहें। जल चढ़ाने के बाद भी 21 बार आप ओम पितृभ्य नमः मंत्र का जाप करें। दक्षिण दिशा पितरों की दिशा मानी जाती है। पूर्णिमा के दिन इस तरह जल चढ़ाने से पितृदेव प्रसन्न होते हैं। जल चढ़ाने के बाद पितृदेव को प्रणाम करें। अपनी सभी जाने अनजाने में की गई गलतियों की क्षमा मांगे। इससे पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है और पितृदोष से भी मुक्ति मिलती है। पूर्णिमा के दिन माँ लक्ष्मी को 11 कौड़ियाँ अर्पित करें। माँ लक्ष्मी के सामने एक लाल रंग के कपड़े पर आप 11 कौड़ियाँ रखें। अब माँ लक्ष्मी का पूजन करें और फिर माँ लक्ष्मी को तिलक लगाने के बाद हल्दी से सभी कौड़ियों पर तिलक लगाएं। अगले दिन सुबह इन कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में रख लें या अपने धन रखने के स्थान पर रख लें।
इस उपाय से घर में धन की कोई भी कमी नहीं होती। इसके पश्चात प्रत्येक पूर्णिमा के दिन इन कौड़ियों को अपनी तिजोरी से निकालकर माता के सम्मुख रखकर उन पर पुनः हल्दी से तिलक करें। फिर अगले दिन उन्हें लाल कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में रख लें। ऐसा करने से आप पर माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहेगी। कौड़ी माँ लक्ष्मी को अति प्रिय है। मान्यता है जहाँ कौड़ी होती है वहाँ माँ लक्ष्मी सदैव वास करते हैं। पूर्णिमा की रात को झाड़ू का एक आसान सा उपाय करके आप माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं, क्योंकि झाड़ू माँ लक्ष्मी का ही प्रतीक मानी जाती है। झाड़ू हमारे घर से गंदगी हटाती है और दरिद्रता को दूर करती है। पूर्णिमा की रात को झाड़ू का ये आसान सा उपाय करने के लिए आप अपने घर के उत्तर पूर्व कोने को साफ करें। अब आप एक नई झाड़ू लें या फिर आप रोजाना जिस झाड़ू से अपने घर में झाड़ू लगाते हैं उस झाड़ू को भी ले सकते हैं। इस झाड़ू को लेकर आप कपड़े से पोंछकर साफ कर दें। इसके बाद इस झाड़ू को आप अपने घर के साफ उत्तर पूर्व कोने में लिटाकर रख दें। ध्यान रखें, इस उपाय को करने के लिए आप ऐसी झाड़ू ना लें जो आप इस्तेमाल नहीं करते, यानी कि जो झाड़ू बेकार हो गई है। आपको ऐसी ही झाड़ू लेनी है जिसका आप इस्तेमाल करते हैं या बाद में करेंगे। झाड़ू की पूजा करने के लिए झाड़ू के हैंडल पर आप कलावे से 3 लपेट लगाएं और एक गांठ बांधें। इसके बाद आप झाड़ू के हैंडल पर हल्दी और कुमकुम से तिलक करें। फिर अपने हाथ में थोड़ी सी साबुत चावल, हल्दी, कुमकुम लें और अगर पुष्प हो तो पुष्प भी लें। अब आप हल्दी, कुमकुम, चावल और पुष्प को झाड़ू के ऊपर छिड़कें। अब एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं। इसके बाद माँ लक्ष्मी को हाथ जोड़कर प्रणाम करें और उनसे अपने घर में से गरीबी और दरिद्रता को दूर करने की प्रार्थना करें। घर में सुख समृद्धि और सौभाग्य की भी प्रार्थना करें। ध्यान रखें, झाड़ू ऐसे स्थान पर रखी है जहां रात में आपकी निगाह पड़ेगी, तो आप उस झाड़ू पर रात में कोई कपड़ा ढक दें। सुबह उठकर आप झाड़ू के पास जाकर पहले माँ लक्ष्मी को प्रणाम करें। इसके बाद झाड़ू उठाकर सबसे पहले अपने रसोई घर में झाड़ू लगाएं और फिर पूरे घर में झाड़ू लगाएं। पूर्णिमा की रात को ये आसान सा उपाय करने से माँ लक्ष्मी की कृपा से घर से गरीबी और दरिद्रता दूर हो जाती है और सुख समृद्धि सौभाग्य का वास होता है। आप चाहते हैं कि धन, सुख, समृद्धि और ऐश्वर्य की देवी माँ लक्ष्मी आपके घर में स्थायी रूप से वास करें, तो आप अपने घर में साफ सफाई रखें, घर में लड़ाई झगड़े ना करें, बड़ों का सम्मान करें और बच्चों से प्यार करें। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जहां लड़ाई झगड़े होते हैं, कोई गलत कार्य होता है या गंदगी होती है, बड़ों का अपमान होता है, वहां माँ लक्ष्मी कभी भी वास नहीं करती। पूर्णिमा के दिन भगवान शिव जी का भी पूजन अवश्य ही करना चाहिए। परिवार में सुख सौभाग्य के लिए और रोग और संकट दूर करने के लिए पूर्णिमा के दिन भगवान शिव जी को सफेद चंदन एवं सफेद फूल चढ़ाते हुए साबूदाने की खीर का भोग लगाना चाहिए। ऐसा करने से परिवार में सुख सौभाग्य की वर्षा होगी, रोग और संकट दूर रहते हैं। पूर्णिमा के दिन चंद्रदेव का पूजन करने का भी विशेष महत्व होता है। जिस भी व्यक्ति को जीवन में धन संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, उन्हें पूर्णिमा के दिन चंद्रोदय के समय चंद्रमा को कच्चे दूध में चीनी और चावल मिलाकर ओम ऐं क्लीं सोमाय नमः मंत्र का जाप करते हुए अर्घ्य देना चाहिए। इससे धीरे धीरे आर्थिक समस्याओं का निराकरण हो जाता है। पूर्णिमा के दिन ये आसान से उपाय करके आप भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी जी के साथ साथ समस्त देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सके। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.